तो अब आगे हम बात करते हैं सिक्कों की। तो सिक्कों के अध्ययन को न्यूमिस्मेटिक कहते हैं। अगर हम सिक्कों को देखें तो इसे हम कालक्रम के अनुसार बांटते हैं। जैसे सबसे पहले हम बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में कि सिंधु घाटी सभ्यता में किस तरह के सिक्के चलते थे। फिर सिंधु घाटी के बाद हम मौर्य काल में आ जाएंगे, मौर्य के बाद हम मौर्योत्तर में आ जाएंगे, मौर्योत्तर में आपके कुषाणों पे हम आ जाएंगे, बात करेंगे यूनानियों की बात करेंगे। इसके बाद गुप्त काल की बात करेंगे, सातवाहनों की बात करेंगे और साथ ही साथ हम हुमायूं के सिक्के के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे सिक्कों का अध्ययन करने का मतलब यह है कि थोड़ा सा आपको सिक्कों के बारे में कुछ अलग से चीज़ें जो हैं पता चल जाएं, जहाँ से क्वेश्चंस बन सकते हैं, क्योंकि ये तो टॉपिक है ही, आगे तो चलता ही रहेगा। लेकिन यहाँ पे मान लीजिए कि आपका कोई पेपर हो और अभी सिक्कों से प्रश्न पूछ लिया जाए तो यहाँ से ज़्यादा अधिकतर प्रश्न आपको अलग से मिल जाते हैं कि प्रश्न पूछ लेता है कि सबसे पहले सोने का सिक्का कौन चलाया, सबसे पहले चांदी का सिक्का कौन चलाया, शुद्ध चांदी का सिक्का कौन चलाया, गरुड़ शैली वाला सिक्का कहाँ चलता था, मयूर शैली का सिक्का कहाँ चलता था, कौड़ियों का प्रयोग कहाँ होता था, टेराकोटा सिक्के कहाँ चलते थे, मिट्टी के सिक्के कहाँ चलते थे। इस तरह के प्रश्न जो है पूछ सकता है एग्जाम में। तो ये सिक्कों को आप अलग से टॉपिक पढ़ लीजिए तो ज़्यादा सही रहता है और इससे आपको पता भी चल जाता है कि यहाँ से हमें कौन-कौन सी जानकारियाँ मिलती हैं। अब अगर हम बात करें सिक्कों में तो बहुत सारे सिक्के ऐसे भी हैं जिनमें डेट लिखी हुई थी, तिथियाँ लिखी हुई थी, जिससे हमें आसानी हुई उनको समझने में कि हमारे इतिहास में वो बहुत ही सहायक सिद्ध हुई। क्यों? क्योंकि जैसे जैसे यहाँ पे सिक्कों में तिथियाँ मिलती गईं तो उस हिसाब से हमें उनका समय पता चलता गया कि ये इस समय जो है इस तरह के सिक्के चलते थे। अब अगर हम बात करें कि इन सिक्कों में किन-किन धातुओं का इस्तेमाल होता था, तो प्राचीन जो सिक्के थे उसमें सोना, चांदी, तांबा और सीसे का इस्तेमाल होता था। अब अगर हम बात करें सबसे पहले सिक्के के बारे में, कौन सा सिक्का था? सिंधु घाटी सभ्यता का सिक्का था। सिंधु घाटी सभ्यता में कौन से सिक्के चलते थे? तो यहाँ पे जो सिक्के चलते थे वो थे टेराकोटा के सिक्के। टेराकोटा होता है जो मिट्टी के पके हुए सिक्के होते हैं, मिट्टी के बनाए हुए सिक्के होते हैं, उनको टेराकोटा कहते हैं। फिर इसके बाद में हम मौर्य काल में आ जाते हैं। तो मौर्य काल में आहत या पंचमार्क जो सिक्के थे वो चलते थे। आहत सिक्के किन्हें कहा जाता है? तो आहत सिक्के ऐसे सिक्के होते हैं जिनको ठप्पा मार करके बनाया जाता है, गला दिया जाता है और उस पर ठप्पा लगा दिया जाता है, उनको आहत सिक्के कहते हैं। और पंचमार्क सिक्के कौन से होते हैं? तो पंचमार्क सिक्के आहत सिक्कों की ही तरह होते हैं, लेकिन इनमें पांच धातुओं का इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए इन्हें पंचमार्क सिक्के भी कहते हैं। आहत सिक्कों और पंचमार्क सिक्कों पर पेड़ के चित्र, मछली के चित्र, हाथी के चित्र, सांड के चित्र और आधा चंद्रमा का भी चित्र बना हुआ होता था। इसके बाद में यहाँ पे पर्ण सिक्के भी चलाए गए थे मौर्य काल में। पर्ण सिक्के जो थे इसमें चांदी के थोड़े से अंश हमें देखने को मिलते थे, इसलिए एक अलग तरह का सिक्का होता है जो कि मौर्य काल में चलाया गया था, इसे पर्ण सिक्का भी कहते हैं। इसके बाद में अगर हम बात करें यूनानियों के बारे में, तो यूनानी भी भारत में प्रवेश कर चुके थे मौर्य काल के बाद, और सबसे पहले जो प्रवेश किए मौर्योत्तर काल में तो वो किए थे यूनानी ही। यूनानियों को हिंद यूनानी भी कहा जाता है। हिंद यूनानी इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि ये यहीं पर आकर के बस गए थे, इसलिए इन्हें हिंद यूनानी कहा जाता है। और इन्होंने ही सबसे पहले यहाँ पर सोने का सिक्का चलाया था और इन्होंने ही उन सिक्कों पर सबसे पहले लेख लिखना भी प्रारंभ कर दिया था। अभी तक हमारे सिक्के कैसे थे? मौर्य काल में आपने देखा कि सिक्कों पर ठप्पा मार दिया जाता था, लेकिन यूनानियों के आने के बाद में सिक्कों पर लेख लिखना भी प्रारंभ हो चुका था। और पहले जो सिक्के थे वो कैसे थे, उनका शेप भी अजीब होता था, बेडौल होते थे। अब जब यूनानी आ गए तो इन्होंने सांचे में ढाल करके सिक्का बनाने लग गए। जैसे ये आपका एक साचा है और इसमें आप जो भी धातु है वो आप डाल देते हैं और ये इस तरह से यहाँ पर सिक्का बन जाता है। तो एक शेप आ गया यहाँ पे। लेकिन पहले क्या था, पहले ऐसे ही डाल दिया जाता था और उस पर क्या कर देते थे, ऐसे ठप्पा लगा देते थे, तो वो सिक्का जो था बेडौल भी होता था और उस पर लेखविहीन भी था, उस पर किसी भी तरह का लेख नहीं लिखा होता था। तो यूनानियों ने भारत में सर्वप्रथम सोने का सिक्का चलाया। इसके बाद में अगर हम बात करें कुषाणों की, तो कुषाणों ने जो सिक्का चलाया, इन्होंने भी सोने का सिक्का चलाया, लेकिन इन्होंने शुद्ध सोने का सिक्का चलाया। ओके, इन्होंने शुद्ध सोने का सिक्का चलाया और इसको किसने चलाया था, तो कुषाण वंश के द्वितीय शासक जो थे विम कटफिसस, इन्होंने चलाया था। मौर्य काल के बाद चार विदेशी आक्रमण हुए भारत में, जिनमें सबसे पहले आपके हिंद यूनानी हो जाते हैं, फिर इसके बाद में शकों का आक्रमण होता है, फिर पाहलव आते हैं और फिर लास्ट में कुषाण आते हैं। तो ये चार आक्रमण हुए थे भारत में। तो यूनानियों के द्वारा कौन सा सिक्का चलाया गया, कुषाणों के द्वारा कौन सा सिक्का चलाया गया, ये हमने आपको बता दिया। अब इसके बाद में आ जाता है आपका गुप्त काल। जो कुषाण वंश था उसका अंत किया था गुप्त वालों ने, ठीक है, गुप्त वालों ने ही कुषाणों का अंत किया था। और इसमें कौन, किसने अंत किया कुषाण का, तो गुप्त काल के जो संस्थापक हैं श्री गुप्त, इन्होंने ही कुषाण वंश का अंत किया था। ओके, तो गुप्त काल में भैया सर्वाधिक सोने के सिक्के चलाए गए। सबसे अधिक अगर पूछा जाए कि सोने के सिक्के किस काल में चलाए गए, तो सबसे अधिक सोने के सिक्के आपके गुप्त काल में चलाए गए। और जब कोई चीज बहुत अधिक मात्रा में हो जाती है तो वो अशुद्ध हो जाती है, तो यहाँ पर अशुद्ध सोने का भी सिक्का चला। अब अशुद्ध सोने का सिक्का किसने चलाया था, तो अशुद्ध सोने का सिक्का चलाया था स्कंद गुप्त ने। किसने चलाया था? स्कंद गुप्त ने जो है अशुद्ध सोने का सिक्का चलाया। फिर इसके बाद में यहाँ पर शुद्ध चांदी का सिक्का चला और शुद्ध चांदी का सिक्का चलाया था चंद्रगुप्त द्वितीय ने। शुद्ध चांदी का सिक्का किसने चलाया था? तो शुद्ध चांदी का सिक्का चलाया था चंद्रगुप्त द्वितीय ने। और इन्होंने शकों के विजय के उपलक्ष्य में इन्होंने शकों का पूरी तरह से अंत कर दिया था। तो इसने शकों का पूरी तरह से अंत किया था। कौन सा शासक था? रुद्र सिंह तृतीय। तो इधर लिख देते हैं कि अशुद्ध सोने का सिक्का किसने चलाया, तो अशुद्ध सोने का सिक्का चलाया था स्कंद गुप्त ने। स्कंद गुप्त ने अशुद्ध सोने का सिक्का चलाया और शुद्ध चांदी का सिक्का चलाया था चंद्रगुप्त द्वितीय ने, जिन्हें आप चंद्रगुप्त विक्रमादित्य भी कहते हैं।
चंद्रगुप्त द्वितीय ने चलाया था। इन्होंने विक्रमादित्य की, चंद्रगुप्त द्वितीय ने विक्रमादित्य की उपाधि भी विजय के उपलक्ष्य में ही विक्रमादित्य की उपाधि भी धारण की और इसी के उपलक्ष्य में क्या किया इन्होंने, शुद्ध चांदी का सिक्का भी चलाया था। इसके अलावा इस काल में मयूर शैली का सिक्का भी देखने को मिलता है और गरुड़ शैली का भी सिक्का हमें देखने को मिलता है। मयूर शैली का सिक्का चलाया था कुमार गुप्त ने। इन्होंने गरुड़ शैली के सिक्के की जगह क्या चलाया था, मयूर शैली का सिक्का चलाया था। और उस सिक्के में एक तरफ ये मोर को एक तरफ फल खिला रहे हैं और दूसरी तरफ कार्तिकेय का चित्र बना हुआ है। उसी तरह गरुड़ शैली का सिक्का चलाया था समुद्रगुप्त ने। इस सिक्के में इसे बहुत सारे यानी सैकड़ों युद्ध जीतने वाला भी बताया गया है। उसी तरह से इसने समुद्रगुप्त ने ही एक वीणा वादन वाला सिक्का चलाया था जिसमें ये वीणा बजाता हुआ देख दिखाई दे रहा है, जिससे पता चलता है कि ये वीणा यानी एक संगीत का भी प्रेमी था, संगीत भी इसे पसंद था। इसके बाद में यहाँ पे कौड़ी भी प्रयोग होते थे, इस काल में कौड़ियों का इस्तेमाल होता था। अब हम बात करें सातवाहन की, तो सातवाहन वंश में शीशे का सिक्का चलाया गया था। तो सातवाहनों ने किसका सिक्का चलाया? शीशे का सिक्का चलाया। हुमायूं ने चमड़े का सिक्का चलाया और ये चमड़े का सिक्का हुमायूं ने शहाबुद्दीन के कहने पर चलाया था। तो शहाबुद्दीन कौन है, इसके बारे में बात कर लेते हैं थोड़ा सा। देखिए शहाबुद्दीन भैया कौन है? हुमायूं एक बार मगध शेरशाह सूरी पर आक्रमण करने गए। जब शेरशाह सूरी पर आक्रमण करने मगध पहुंचे तो शेरशाह सूरी ने इन्हें जो है कुछ दिन तो ऐसे ही इंतजार कराया, युद्ध नहीं किया और इंतजार कर रहा था बारिश। और जब बारिश का महीना आया, बारिश होने लगी, तब शेरशाह सूरी जो है हुमायूं को जहाँ पे पानी भर जाता है वहां पे लेकर के गया, जहाँ पे भाई नदियां उफान मार जाती हैं, बाढ़ वाढ़ आ जाता है, बाढ़ जैसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है, वहां पर उस स्थान पर लेकर के चला गया। जब उस स्थान पर लेकर चला गया तो हुमायूं ने बाढ़ देखा और ये बाढ़ के डर से उस नदी में ही कूद गया। अब जब ये हुमायूं नदी में कूद गया तो शहाबुद्दीन जो है वहीं पर बैठा मछली मार रहा था। तो शहाबुद्दीन के जाल में जो मछली का जाल था उसमें हुमायूं फंस गया था और इसी ने हुमायूं की जान बचाई थी उस बाढ़ से। तो हुमायूं ने शहाबुद्दीन को एक दिन के लिए राजा बनाया था। तो शहाबुद्दीन जब एक दिन का राजा बना था तो शहाबुद्दीन ने ही कहा था कि चमड़े का सिक्का चलाया जाए, तो शहाबुद्दीन के कहने पर ही हुमायूं ने चमड़े का सिक्का भी चलाया था। इसी तरह से अगर हम शेरशाह सूरी की बात करें तो शेरशाह सूरी ने तीन तरह के सिक्के चलाए। इन सिक्कों में इसे इसने गरीब वर्ग के लिए अलग सिक्का चलाया, मध्यम वर्ग के लिए अलग सिक्का चलाया और अमीर वर्ग के लिए अलग सिक्का चलाया। जो गरीब वर्ग था उसके लिए दाम चलाया, तो दाम चलाया था इसने गरीब वर्ग के लिए, रुपया चलाया मध्यम वर्ग के लिए और असरफी चलाई इसने अमीर वर्ग के लिए। जो अमीर वर्ग था उसके लिए असरफी चलाई। तो, तो शेरशाह सूरी ने गरीबों के लिए दाम चलाया, मध्यम वर्ग के लिए रुपया चलाया और अमीर के लिए असरफी चलाई। अब देखते हैं रुपया जो है अभी भी चल रहा है, भारत की मुद्रा रुपया ही है। शेरशाह सूरी ने ही पाटलिपुत्र का नाम बदल करके पटना रखा था। पा-, पाटलिपुत्र को बसाया किसने था? तो पाटलिपुत्र को बसाया था उदयन ने। पाटलिपुत्र को किसने बसाया था? उदयन ने बसाया था। हर एक वंश का शासक था, उदयन ने बसाया था। लेकिन नाम किसने बदला, पटना किसने रखा? तो पटना रखा था शेरशाह सूरी ने। आज भी आप देखते हैं बिहार की राजधानी पटना, जिसका पहले नाम क्या था? पाटलिपुत्र था। इसका नाम बदला था शेरशाह सूरी ने और बसाया था उदयन ने। ओके, तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट हम बात करेंगे अन्य पुरातात्विक साक्ष्यों के बारे में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।